चलिए अब देखते हैं Frame Generater और फ्रेम रिपीटर बटन के बारे में। Frame Generater कैसे काम करता है? आपको सबसे पहले कोई सा एक एरिया सेलेक्ट करना पड़ता है पेज में। अगर आप एरिया सेलेक्ट नहीं करेंगे और Frame Generater बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बोलेगा कि पहले एक एरिया सेलेक्ट कीजिए, select any area first. Okay, तो ये देखिए मैंने एक एरिया सेलेक्ट किया। एरिया सेलेक्ट करने के बाद Frame Generater बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये आपसे पूछेगा कि कितने फ्रेम्स आपको बनाने हैं। मैंने अगर इसको वन वन रहने दिया, क्रिएट फ्रेम बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पर बस एक फ्रेम जनरेट हो जाएगा, एक फ्रेम बन जाएगा सिक्स बाई फोर रेशियो में ऑटोमेटिक। मैंने यहाँ पर से गो बैक बटन पे क्लिक किया, हम वापस चले जाएँगे। यहाँ पर देखिए एरिया ऑलरेडी सेलेक्टेड है। मैं दोबारा यहाँ पर Frame Generater बटन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर से मैंने सेलेक्ट कर लिया टू बाई टू, मतलब मेरे को चार फ्रेम चाहिए। मैंने क्रिएट फ्रेम बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पर ऑटोमेटिक चार फ्रेम बन जाएँगे जिसे आप मूव कर सकते हैं। कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड। मैंने frame button, Frame Generater button पे दोबारा क्लिक किया। यहाँ पर और भी ढेर सारे ऑप्शन हैं, जैसे ये देखिए मैंने यहाँ पर से फेदर दे दिया हंड्रेड का और यहाँ पर से मैंने सेलेक्ट किया टू बाई टू या फिर मैंने दे दिया फेदर फिफ्टी का। क्रिएट फ्रेम, तो अब यहाँ पर फेदर वाले फ्रेम बन जाएँगे। ये देखिए मैंने गो बैक किया, हम लोग वापस चले जाएँगे। मैंने Frame Generater बटन पे क्लिक किया, मैंने यहाँ पर से टू बाई टू सेलेक्ट किया। यहाँ पर से मैं कोई दूसरा फ्रेम सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पर करीब पचास अलग-अलग फ्रेम दिए हुए हैं। मैंने बीस नंबर का फ्रेम सेलेक्ट किया, क्रिएट फ्रेम। तो यहाँ पर आप देखिए इस बार रेक्टेंगुलर न बन के एक दूसरे टाइप का फ्रेम बन रहा है। गो बैक, हम लोग वापस चले जाएँगे। यहाँ पर मैंने Frame Generater बटन पे दोबारा क्लिक किया। यहाँ पर देखिए स्ट्रोक का भी ऑप्शन दिया हुआ है। जैसे मैंने यहाँ पर टू बाई टू किया, स्ट्रोक मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर का स्ट्रोक सेलेक्ट कर लिया। स्ट्रोक होगा ट्वेंटी फाइव पिक्सल का और क्रिएट फ्रेम। तो यहाँ पर देखिए फ्रेम रेडी हो रहा है और इस बार ग्रीन कलर के स्ट्रोक के साथ हो रहा है। गो बैक, Frame Generater. तो यहाँ पर ढेर सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। जैसे मैंने थ्री बाई थ्री कर लिया, थ्री बाई थ्री, और यहाँ पर से मैंने सेलेक्ट कर लिया पंद्रह नंबर का फ्रेम, क्रिएट फ्रेम। तो यहाँ पर छः फ्रेम, I mean now frame automatic create हो जाएँगे। ये देखिए ये मुझे पसंद नहीं आ रहा है तो आपको गो बैक करना है, Frame Generater बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर से आप फ्रेम सेलेक्ट कर लिए टू बाई टू फ्रेम्स। मैं इस बार ले लूँगा तीस नंबर का फ्रेम, क्रिएट फ्रेम। वहाँ पर ऑटोमेटिक फ्रेम्स क्रिएट हो जाएँगे। ये देखिए इसको मैंने यहाँ पर ऐसे रख दिया। अब मैं कोई दूसरा एरिया सेलेक्ट कर लूँगा। मैंने एक एरिया इतना बड़ा सेलेक्ट कर लिया, Frame Generater, और इस बार मैंने बस एक सिंगल फ्रेम, एक फ्रेम रखा, क्रिएट फ्रेम। तो यहाँ पर देखिए एक फ्रेम यहाँ पर क्रिएट हो गया है। तो इस तरीके से यहाँ जो Frame Generater बटन है उसकी सहायता से आप फ्रेम्स क्रिएट कर सकते हैं। ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा है तो इसे मैंने कर दिया डिलीट। मैंने इस हिस्से पे दोबारा एक एरिया सेलेक्ट किया, Frame Generater two by two, और इस बार मैंने कर दिया थर्टी थ्री नंबर का क्रिएट फ्रेम। ऑटोमेटिक यहाँ पर फ्रेम क्रिएट हो गया है, आप देख सकते हैं। और जो भी फ्रेम क्रिएट होंगे यहाँ पर वो ऑटो फ्रेम्स होंगे। ऑटो फ्रेम्स क्या मतलब, यहाँ पर जैसे ही आप सेलेक्ट ऑटो फ्रेम बटन पे क्लिक करेंगे तो सभी फ्रेम्स यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे। ये देखिए जो फ्रेम्स होते हैं ऑटोमेटिक उसमें रीनेमिंग हो जाती है। ये देखिए यहाँ पर P S toolkit H frame, P S toolkit H frame ऐसा आ गया है। ओके, चलिए मैंने इस फ्रेम को सेलेक्ट किया, इसे मैंने थोड़ा छोटा कर दिया, यहाँ पर रख दिया। अब मैं यहाँ पर एक और एरिया सेलेक्ट करता हूँ। मैंने इतना एरिया सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर Frame Generater, यहाँ पर से मैंने तीन सेलेक्ट किया, क्रिएट फ्रेम। यहाँ पर आप देखिए तीन फ्रेम रेडी हो गए हैं। गो बैक, मैंने Frame Generater बटन पर क्लिक किया, यहाँ पर मुझे एक फ्रेम ही चाहिए और वो वर्टिकल चाहिए, तो यहाँ पर मैंने वर्टिकल पे टिक किया, क्रिएट फ्रेम। यहाँ पर आप देखिए एक वर्टिकल फ्रेम आ गया है। और जैसे ही हम लोग सेलेक्ट ऑटो फ्रेम बटन पे क्लिक करेंगे वो सभी फ्रेम्स एक साथ सेलेक्ट हो जाएंगे। फिल फोटो ऑटोमेटिक, सभी फ्रेम्स में ऑटोमेटिक फ़ोटो फिल हो जाएगी। ये देखिए सभी फ्रेम्स में ऑटोमेटिक फ़ोटो फिल हो गई है। उसमें जो भी चेंजेस करने हैं आप बाद में कर सकते हैं। तो ये Frame Generater बटन कैसे काम करता है, इन सबको मैंने डिलीट कर दिया। आपको एरिया सेलेक्ट करना होता है, एरिया आपको सेलेक्ट करना है, Frame Generater बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर ढेर सारे फ्रेम दिए हैं करीब पचास के, और यहाँ पर कितने फ्रेम्स आपको चाहिए वो आपको डिसाइड करना होता है। फेदर देना है नहीं देना है वो डिसाइड करना होता है। स्ट्रोक का कलर, स्ट्रोक की साइज आपको डिसाइड करना होता है। आप यहाँ पर चाहें तो फ्रेम का रेशियो भी डिसाइड कर सकते हैं, जैसे आपको स्क्वायर फ्रेम चाहिए। मुझे यहाँ पर मैंने टू टू मतलब चार सेलेक्ट किया और सारे फ्रेम्स होने चाहिए स्क्वायर में। क्रिएट फ्रेम, तो अभी जो भी फ्रेम बनेंगे आप देखिएगा स्क्वायर में बन रहे हैं। तो इस तरीके से आप उनका रेशियो भी डिसाइड कर सकते हैं, दूसरे फ्रेम भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, गो बैक करके आप वापस जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए Frame Generater, यहाँ पर से मैंने सेलेक्ट किया दो, यहाँ पर से सेलेक्ट किया तीन, और यहाँ normal six by four ratio का क्रिएट फ्रेम।
और आप यहाँ पर देखिए ये फ्रेम्स रेडी हो गए हैं। इसलिए मैंने यहाँ रख दिया। अब मैं एरिया दोबारा सेलेक्ट करता हूँ, Frame Generater. इस बार मुझे सिंगल फ्रेम चाहिए सत्रह नंबर का, क्रिएट फ्रेम। वहाँ पर आप देखिए ये फ्रेम क्रिएट हो गया है। तो Frame Generater से आप अलग-अलग टाइप के फ्रेम क्रिएट कर सकते हैं। ओके, अब देखते हैं हम लोग फ्रेम रिपीटर के बारे में। फ्रेम रिपीटर कैसे काम करता है। जैसे मैंने इसे डिलीट कर दिया, ये एक फ्रेम पकड़ता हूँ, इसे मैंने अल्ट के साथ यहाँ पर रख दिया। अब मैं फ्रेम रिपीटर बटन पे क्लिक करता हूँ तो ये पूछेगा कि कितने फ्रेम्स रिपीट करने हैं। मैंने लिखा मुझे चार फ्रेम चाहिए, दो कॉलम और दो रॉ, और उनके बीच 25 पिक्सल का डिस्टेंस होना चाहिए। मैंने ओके किया तो यहाँ पर देखिए वो फ्रेम ऑटोमेटिक रिपीट हो जाएगा। ये देखिए वो रिपीट हो गया है। चलिए मैं सभी फ्रेम्स को डिलीट कर देता हूँ और फ्रेम रिपीटर बटन के बारे में दोबारा बताता हूँ। मैं एक एरिया सेलेक्ट कर लेता हूँ, Frame Generater, कोई सा भी एक फ्रेम सेलेक्ट कर लेता हूँ, वो फ्रेम वहाँ पर आके रेडी हो जाएगा। ये देखिए, अब मुझे इस फ्रेम को रिपीट करना है। मैं इस फ्रेम वाली लेयर को सेलेक्ट करूँगा, फ्रेम रिपीटर बटन पे क्लिक करूँगा। यहाँ मुझसे पूछेगा कि कितनी बार रिपीट करना है। मैंने लिखा यहाँ पर थ्री बाई थ्री, मतलब तीन फ्रेम मुझे रॉ में चाहिए, तीन फ्रेम मुझे कॉलम में चाहिए। मैंने ओके बटन पे क्लिक किया, वो फ्रेम्स रिपीट हो जाएंगे। ये देखिए, और उसके बाद फिर आप उसे छोटा बड़ा करके जैसे भी एडजस्ट करना हो आप कर सकते हैं। ये देखिए दोबारा मैंने इस फ्रेम को सेलेक्ट किया, अल्ट के साथ यहाँ पर लेके गया। फ्रेम रिपीटर, ये मुझे चाहिए चार, two by two. Okay button पे क्लिक किया तो यहाँ पर चार फ्रेम बन चुके हैं। इनको मैं बड़ा कर लेता हूँ, ये देखिए। और जैसे ही मैं सेलेक्ट ऑटो फ्रेम बटन पे क्लिक करूँगा सभी फ्रेम्स ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये Frame Generater और फ्रेम रिपीटर जो भी फ्रेम्स बनाते हैं वो ऑटो फ्रेम्स बनाते हैं, तो ऑटोमेटिक आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर से फिल फोटो बटन पे क्लिक कीजिए, ऑटोमेटिक बटन पे क्लिक कीजिए, सभी फ्रेम्स में ऑटोमेटिक फ़ोटो फिल होती जाएगी, रिसाइज होती जाएगी। और उसके बाद फिर आप चाहें तो उस पेज को सेव कर सकते हैं। ये देखिए सभी फ्रेम्स में फ़ोटो फिल हो गई है। Save your work, save as JPG and PSD, और वो आउटपुट फोल्डर में ऑटोमेटिक जाके सेव हो जाएगी। ये देखिए पेज एट नाम से एक जेपीजी और एक पीएसडी के रूप में यहाँ पर वो सेव हो गया है। मैं दोबारा एक न्यू पेज ले लेता हूँ। आप किसी भी साइज़ का पेज ले सकते हैं। बारह छत्तीस मैं जनरली इसलिए ले लेता हूँ क्योंकि सभी लोग बारह छत्तीस का इस्तेमाल करते ही हैं।
तो अभी हमने देखा कि कैसे Frame Generater से आपको फ्रेम बनाना है, फ्रेम रिपीटर से उसको आप रिपीट कर सकते हैं। वो फ्रेम रिपीटर बटन सभी के साथ काम करेगा। जैसे आप अगर आप पीएसडी फ्रेम लेते हैं या फिर मास्क फ्रेम लेते हैं या पीएनजी फ्रेम लेते हैं, सभी को आप रिपीट कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, मैंने यहाँ पर पीएसडी फ्रेम बटन पे क्लिक किया, पीएसडी फ्रेम का फोल्डर ओपन हो गया। मैं यहाँ पर ढेर सारे पीएसडी फ्रेम्स दिए हुए हैं, मैं कोई सा भी एक पीएसडी फ्रेम ओपन कर लूँगा। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर से, यहाँ पर ढेर सारे पीएसडी फ्रेम्स हैं, मैं कोई सा भी एक कोई अच्छा पीएसडी फ्रेम ओपन कर लेता हूँ। ओके, चलिए मैं कोई सा भी ले लेता हूँ अभी बस आपको बताने के लिए। ओके, मैंने ये एक पीएसडी फ्रेम ओपन कर लिया, वो आपके पेज में जाके सेट हो जाएगा। यहाँ पर आप देखिए इसमें दो लेयर हैं, एक लेयर ये है और एक लेयर ये है। आपको इसे रिपीट करना हो तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको सिंगल लेयर बनाना पड़ेगा। कंट्रोल जी कीजिए और वो सिंगल लेयर बन जाएगा। इससे पहले दो लेयर थे, लेकिन जब ग्रुप होता है तो सिंगल लेयर बन जाता है। सिंगल लेयर बनने के बाद आप उसे रिपीट कर सकते हैं। फ्रेम रिपीटर, यहाँ पर मुझे चाहिए चार, टू बाई टू। मैंने ओके बटन पे क्लिक किया और वो पीएसडी फ्रेम यहाँ पर रिपीट हो जाएगा। ये देखिए वो पीएसडी फ्रेम रिपीट हो चुका है। ओके, जैसे मैंने यहाँ पर से पीएनजी फ्रेम ले लिया, पीएनजी फ्रेम, कोई सा भी एक पीएनजी फ्रेम मैं ले लेता हूँ। जैसे मैंने ये एक पीएनजी फ्रेम ले लिया, इसे मैं यहाँ पर रख देता हूँ। यहाँ पर देखिए कितने लेयर में है, एक लेयर ये है, उसके नीचे ये, ओके दो लेयर हैं। तो इसे भी मैंने कंट्रोल जी किया ताकि ये सिंगल लेयर बन जाए, ये देखिए। और उसके बाद फ्रेम रिपीटर, मुझे ये भी चाहिए चार, तो मैंने टू बाई टू सेलेक्ट किया, ओके किया और ये फ्रेम रिपीट हो रहा है। ये देखिए फ्रेम रिपीट हो गया, जिसे हम लोग छोटा बड़ा जो भी करना चाहें कर सकते हैं। आइए इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। कोई सा भी एक मास्क फ्रेम ले लेता हूँ। मैंने मास्क फ्रेम बटन पे क्लिक किया, यहाँ पर ढेर सारे मास्क के ऑप्शन दिए हुए हैं, आप अपने खुद के मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए मैंने ये मास्क ले लिया, इसे मैंने यहाँ पर रख दिया, छोटा कर दिया। ये मास्क एक सिंगल लेयर में है, ये देखिए सिंगल लेयर में है, तो कंट्रोल जी करने, कंट्रोल जी करके ग्रुप करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे सीधे फ्रेम रिपीटर बटन पे क्लिक कीजिए और इसे आप रिपीट कर सकते हैं। इसे मैं भी मैंने कर लिया टू बाई टू, मतलब चार फ्रेम। तो ये मास्क फ्रेम भी ये देखिए रिपीट हो गया है। और उसके बाद आप इसमें आसानी से फोटोग्राफ्स फिल कर सकते हैं। इवन ये जो फ्रेम रिपीटर बटन है, वो आपके मैनुअल फ्रेम्स को भी रिपीट कर सकता है। जैसे ये देखिए, मैंने यहाँ पर एक फ्रेम क्रिएट किया, इतना एरिया सेलेक्ट किया, उसमें कोई सा सॉलिड कलर डाल देता हूँ, उसमें लेयर पैनल पे डबल क्लिक करके मैं उसमें कुछ स्ट्रोक डाल देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर से ब्लैक कलर का स्ट्रोक डाल दिया। ओके, अब मुझे इस फ्रेम को रिपीट करना है जो अभी मैंने मैनुअली बनाया है। तो फ्रेम रिपीटर बटन पे मैं क्लिक करूँगा, ये मुझे चाहिए टू बाई थ्री। ओके, तो यहाँ पर आप देखिए ऑटोमेटिक प्रोसेस हो रहा है और ये तीन फ्रेम रिपीट हो चुके हैं। और इसमें फ़ोटो डालना काफ़ी आसान है, बस आपको क्या करना है, select auto frames, fill photo, automatic. Automatic से क्या होता है, जो आपका इनपुट इमेज फोल्डर है उसकी स्टार्टिंग की छः फ़ोटो आएगी और फिल हो जाएगी। फ्रॉम फोटोशॉप से क्या होता है, फोटोशॉप में अगर आपने कोई फोटोग्राफ्स ओपन करके रखा है वो फिल होते हैं। और ऑटोमेटिक में क्या होता है, I mean from folder में क्या होता है कि फोल्डर ओपन हो जाता है और आप जो फोटो सेलेक्ट करेंगे वो फिल हो जाएगा। और ये फोटोशॉप में काम हो रहा है, अलग-अलग लेयर्स हैं, तो उसको आपको जब भी मॉडिफाई करना है आप कर सकते हैं। ओके, इसे मैं कर दिया डिलीट। तो ये Frame Generater और फ्रेम रिपीटर के बारे में हमने देखा। अब मैं आपको बताता हूँ स्पेस बिटवीन फ्रेम्स ये कैसे काम करता है। जैसे ये देखिए, मैंने इतना एरिया सेलेक्ट किया, Frame Generater की सहायता से वहाँ पर मैंने चार फ्रेम बना दिया। ये देखिए यहाँ पर चार फ्रेम आ गए हैं। स्पेस बिटवीन फ्रेम्स मतलब इन सभी फ्रेम्स के बीच का जो स्पेस है उसे कम ज़्यादा करने के लिए ये बटन काम में आता है। आपको क्या करना है, सभी फ्रेम्स को सेलेक्ट करना है, स्पेस बिटवीन फ्रेम बटन पे क्लिक करना है और जितना भी स्पेस देना चाहते हैं, जैसे मुझे 100 पिक्सल का स्पेस चाहिए सभी के बीच में, मैंने 100 100 डाला, ये देखिए 100 पिक्सल का स्पेस आ गया है। कंट्रोल जेड या फिर गो बैक बटन पे क्लिक कीजिए, आप वापस जा सकते हैं। स्पेस बिटवीन फ्रेम्स मैंने यहाँ पर डाल दिया 300 300 स्पेस लेयर। तो यहाँ पर आप देखिए उनके बीच में 300 पिक्सल का स्पेस आ गया है। ओके, तो ये कैसे काम आता है फ्रेम्स के बीच में स्पेस देने के।